नमस्कार दोस्तों, मैं sk singh pinnacle के ऑफिशियल YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग divisibility rule पर कुछ और क्वेश्चंस करेंगे। जैसे आप लोग क्वेश्चन देख रहे होंगे 49 की पावर 15 माइनस वन यह किससे विभाजित होगा। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चनों को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ये भी divisibility पर ही बेस्ड होते हैं दोस्तों। आइए पहले हम लोग देखेंगे इनका कॉन्सेप्ट क्या है। बिना कॉन्सेप्ट हम लोग कोई भी क्वेश्चंस नहीं शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहले हम लोग कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे। तीन बेसिक फार्मूले पहले बा, बात करूंगा। जैसे पहला फार्मूला क्या है दोस्तों, पहला फार्मूला क्या है, A square minus B square बराबर क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। दूसरा फार्मूला क्या होता है दोस्तों, दूसरा फार्मूला क्या है, A cube minus B cube बराबर क्या होता है, ए माइनस बी। दूसरे ब्रैकेट में A square minus A square plus B square plus A B. तीसरा A cube plus B cube बराबर क्या होता है, ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में होता है दोस्तों A square plus B square minus A B. ये तीन फार्मूला है दोस्तों। अगर मैं कुछ और बहुत छोटी बात बोलने की कोशिश करूं तो आप लोग उसको समझिए जरा। कोई भी नंबर किससे डिवाइड होता है दोस्तों, कोई भी नंबर अपने फैक्टर से डिवाइड होता है दोस्तों। कोई नंबर किससे डिवाइड होगा, अपने फैक्टर से डिवाइड होगा। दोस्तों अगर मैं कहूं ये कोई एक बहुत बड़ा नंबर लिखा है तो इसका एक फैक्टर ये है, एक फैक्टर ये है, तो यह नंबर किससे डिवाइड होगा, अपने फैक्टर ए प्लस बी और ए माइनस बी से डिवाइड होगा। यहां पे ये कोई एक बड़ा नंबर लिखा, इसका एक फैक्टर ए माइनस बी है, एक फैक्टर ये है। A cube plus B cube एक बहुत बड़ा नंबर है, किससे डिवाइड होगा, अपने फैक्टर ए प्लस बी और ए माइनस बी से, ए प्लस बी और ये से डिवाइड होगा। आपके एग्जाम में बस सेम ऐसे ही लिखा रहेगा, या तो पावर सम दिएगा या तो पावर विषम रहेगा। तो पहला फार्मूला जो निकल के आता है यहाँ पे देखते हैं, जैसे a की पावर n माइनस बी की पावर n किससे विभाजित होगा दोस्तों, तो यह सदैव ए प्लस बी और ए माइनस बी से डिवाइड होगा, जहां, जहां एन क्या है, सम संख्या है, सम संख्या है। तो यहाँ पे फार्मूला देखिए, ए की पावर सम माइनस बी की पावर सम है, तो यहाँ पे किससे डिवाइड हो रहा है, A plus B A minus B से, तो यहाँ पर भी एन बराबर सम हो जाएगा, तो A plus B A minus B से फार्मूले से हम लोग रिकॉल कर लेंगे। दूसरा क्या है, ए की पावर एन प्लस बी की पावर एन सदैव किससे विभाजित होगा दोस्तों, ए प्लस बी से, जहां एन क्या है दोस्तों, विषम संख्या है। एक और फार्मूला निकल के आता है, ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन सदैव किससे विभाजित होगा दोस्तों, ए माइनस बी से, जहां एन क्या है, एक विषम संख्या है दोस्तों। हमारे क्वेश्चन में पावर विषम देनी चाहिए, मतलब कुछ भी पावर हो, एक सौ उनतालीस, एक सौ, एक सौ सैंतीस या दो सौ तिहत्तर, कुछ भी दे विषम संख्या, तो हम लोग A cube minus B cube की तरफ दिमाग लगाएंगे। अगर पावर सम दे तो हमें A square minus B square के फार्मूला पे दिमाग लगाएंगे। और दूसरी बात क्या है, हमारा जो क्वेश्चन रहेंगे सबसे खास बात क्या रहेगी, जो ए की पावर रहेगी वही पावर बी की रहेगी, सबकी पावर सेम रहेगी, ये सबसे खास बात है दोस्तों। तो आइए कुछ क्वेश्चंस करते हैं दोस्तों। हम लोग पहले क्वेश्चंस आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों। पहला 49 की पावर 15 माइनस 1 किससे विभाजित होगा, तो यहाँ पे क्या लिखा है, विषम पावर है, पावर यहाँ पे विषम है, तो मैं एक की पावर 15 लिख लूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पे क्या लिखा है, ए की पावर विषम माइनस बी की पावर विषम, मतलब A cube minus B cube को फार्मूले को याद करना पड़ेगा। तो यह किससे विभाजित होता है दोस्तों, यह अपने एक फैक्टर से विभाजित होगा, मतलब कि ए माइनस बी से विभाजित होगा, इसका मतलब 49 1 से विभाजित होगा दोस्तों, मतलब कि 48 से विभाजित होगा। हमारे ऑप्शन में 48 नहीं है, तो 48 का कोई ना कोई तो गुणनखंड दिया ही है दोस्तों, इसलिए यह चौथे ऑप्शन के लिए चला जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, 43 की पावर 101 प्लस 23 की पावर 101 है, किससे विभाजित होगा। देखिए ए की पावर विषम है प्लस बी की पावर विषम है, तो A cube plus B cube को याद करेंगे दोस्तों, तो इसका एक फैक्टर ए प्लस बी होता है, तो ए प्लस बी करेंगे दोस्तों तो आएगा छाछठ, तो यह छाछठ से विभाजित होगा।
तो छाछठ से विभाजित होगा या छाछठ का कोई एक गुणनखंड से विभाजित होगा? छाछठ के गुणनखंड तैंतीस होता है दोस्तों। तो अगला एक क्वेश्चन लेंगे दोस्तों, यहाँ पे क्या है क्वेश्चन? एक हजार की पावर पांच सौ माइनस एक की पावर, अगर मैं पांच सौ लिख दूं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्तों आपको। तो ए की पावर सम माइनस बी की पावर सम है, तो ए इस सम है तो A square minus B square को याद करेंगे। तो ये किससे विभाजित होगा? ए प्लस बी से विभाजित होगा और ए माइनस बी से भी विभाजित होगा। तो ए प्लस बी करेंगे तो एक हजार एक आएगा दोस्तों, और ए माइनस बी करेंगे तो नौ सौ निन्यानवे आएगा। तो यह किससे विभाजित होगा दोस्तों? तो यहाँ ध्यान देना दोस्तों, ये नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे नहीं, तो ये इससे विभाजित होगा दोस्तों। यह ऑप्शन करेक्ट है, ये भी सही है, ये भी सही है। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, तीन की power four N minus four की पावर थ्री एन है। यहाँ पे दोस्तों पावर डिस्टर्ब है, तो हम लोग पावर पहले सेम करेंगे। तो तीन की पावर चार करूंगा तो क्या आएगा? इक्यासी की पावर एन माइनस चौसठ की पावर एन। अगर मैं ऐसे लिखूं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो इक्यासी है, यहाँ पे एन का मतलब नहीं बताया है, कोई बात नहीं। अगर दोस्तों एन एक सम संख्या होगी, अगर दोस्तों एन एक सम संख्या होगी, देखते हैं दोस्तों एन सम संख्या होगी तो ये किससे कटेगा? ए प्लस बी से, मतलब कि पांच एक सौ पैंतालीस से कटेगा, और, और ए माइनस बी से भी कटेगा दोस्तों। तो ए माइनस बी से भी कटेगा, सत्रह से भी कटेगा दोस्तों, और यह सत्रह से भी कटेगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर यह ध्यान देना, अगर एन यह विषम होती, अगर एन यह विषम होती दोस्तों तो ए माइनस बी से कटता, मतलब इक्यासी माइनस चौसठ मतलब सत्रह से कटता। तो देखते हैं दोस्तों हमारे ऑप्शन में पैंता कोई एन की कंडीशन तो दिए नहीं है, तो इसलिए हमारा कॉमन ऑप्शन क्या है? एन बराबर सत्रह। अगला क्वेश्चन एक और लेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन हम लोग एक और करने की कोशिश करेंगे दोस्तों।
अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, 43 की पावर 103, 23 की पावर 103 में छाछठ से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा दोस्तों? तो छाछठ से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा? तो ए की पावर विषम प्लस बी की पावर विषम है दोस्तों, ए की पावर विषम और बी की पावर विषम है, तो यह किससे विभाजित होगा पहले मुझे ये बताइए। तो यह ए प्लस बी से विषम विभाजित होगा दोस्तों। तो ए प्लस बी का मतलब होता है दोस्तों छाछठ। तो दोस्तों अगर इस संख्या में यह छाछठ से विभाजित हो रही दोस्तों, यह संख्या आपकी छाछठ से विभाजित हो रही दोस्तों, अगर मैं इस संख्या में छाछठ से भाग दूं तो शेषफल तो जीरो आएगा, क्योंकि छाछठ से पूर्णतः विभाजित हो रही है तो शेषफल दोस्तों जीरो आएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। यहाँ पे क्या है, कहा गया ये एक संख्या है और यह संख्या एक है, का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या होगा, मींस कॉमन फैक्टर क्या होगा दोस्तों। पहले हम लोग देखेंगे यह संख्या किससे विभाजित होगी दोस्तों। तो देखेंगे यह संख्या किससे विभाजित होगी, तो ए की पावर सम माइनस बी की पावर सम है, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी से विभाजित होगा, तो फोर ए माइनस बी इससे विभाजित होगा, फोर्टी नाइन प्लस थर्टीन से विभाजित होगा, तो ए माइनस बी करेंगे तो दोस्तों आएगा आपका छत्तीस। क्लियर है दोस्तों, यहाँ पे आएगा छत्तीस और यहाँ पे करेंगे दोस्तों तो आएगा बासठ। और इस फार्मूले पे बात करता हूं, क्या लिखा, ए की पावर विषम प्लस बी की पावर विषम है, तो यह किससे विभाजित होगा, A cube plus B cube का कॉन्सेप्ट लगेगा, तो ए प्लस बी से विभाजित होगा कि नहीं। ए प्लस बी का मतलब कि तेरह plus sorry thirty seven plus पच्चीस से विभाजित होगा दोस्तों। तो दोस्तों इसका एक फैक्टर क्या होगा, सैंतीस है ना, सैंतीस प्लस पच्चीस से विभाजित होगा, इसका मतलब कि बासठ से विभाजित होगा। तो दोस्तों इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, बासठ। ये बासठ से भी विभाजित हो रहा है, ये भी बासठ से विभाजित हो रहा है। इट मीन्स दैट इसका कॉमन फैक्टर सिक्सटी टू होगा दोस्तों। हम लोग यहाँ पे एक क्वेश्चन और लेंगे दोस्तों, जैसे सात की पावर बारह माइनस चौदह की पावर बारह है, किससे पूर्णतः विभाजित होगा मेरे दोस्त, तो यह किससे विभाजित होगा, तो ए की पावर सम माइनस बी की पावर सम है, ए की पावर सम माइनस बी की पावर सम है, तो यह ए प्लस बी से भी विभाजित होगा और ए माइनस बी से भी विभाजित होगा। अगर ए माइनस बी लिखूंगा तो दोस्तों आएगा तीन, अगर ए प्लस बी लिखूं तो दोस्तों आने वाला है ग्यारह।
यहाँ तो बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई दोस्तों, यहाँ ना तो ग्यारह में है ऑप्शन, ना तो तीन है ऑप्शन, तो क्या करेंगे दोस्तों, ये थोड़ा सा दिक्कत का विषय आ गया, कोई बात नहीं हमें, लेकिन ऑप्शन तो इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे दोस्तों, पावर चेंज करके पावर चेंज करेंगे और पावर सेम भी रखेंगे। तो यहाँ क्या करेंगे, सात की पावर दो करेंगे, सात की पावर दो की पावर बारह लगाऊंगा माइनस चार की पावर दो की पावर छह लगाऊंगा। अब यहाँ पे पावर छह, बारह नहीं छह होगी, तो क्या लिख दिया, सात की पावर दो की पावर छह, यहाँ हम ब्रैकेट लगाऊंगा दोस्तों। तो ये करेंगे सात सता उनचास की पावर छह माइनस चार चौके सोलह की पावर छह। अब ये फोर्टी नाइन की पावर सिक्स माइनस सिक्सटीन की पावर सोलह बन गया है। तो अब इसको उनचास से सोलह निकालेंगे दोस्तों, आएगा तैंतीस, तो यह तैंतीस से विभाजित होगा दोस्तों। कभी-कभी हम लोगों को पावर बदलना पड़ता है तभी हमारा ऑप्शन मैच करता है दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन बनाते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, सात की power six n minus six की पावर सिक्स एन है, किससे विभाजित होगी, एन का मान जीरो से बड़ा है और एन एक पूर्णांक है दोस्तों। तो क्या है, एन एक सम संख्या है, एन एक पूर्णांक है। तो देखेंगे पहले हम लोग चेक करेंगे इस सवाल की पावर हमारी सम है या विषम। अगर मैं पावर एन बराबर एक लिखता हूं तो तब पर भी पावर सम मिलता है। अगर एन बराबर दो लिखता हूं, छह दूनी बारह, सम पावर मिला। तीन लिखता हूं, एन बराबर तीन लिखता हूं दोस्तों, तो छह तीन अठारह। कुल मिला के एन की वैल्यू एक लिखूं, दो लिखूं, तीन लिखूं, चार, कुछ भी लिखूं, तो कुल मिला के हमें पावर सम ही मिलेगी, ये बात कंफर्म हो गई है। तो अगर छह एन करूंगा तो छह कम छह, छह दूनी बारह, छह तीन अठारह, छह चौके चौबीस, कुल मिला के पावर मुझे सम ही मिलेगी। तो कुल मिला के पावर सम मिलेगी दोस्तों। तो क्या करेंगे, तो यह किससे विभाजित होगा, तो सात की प-, सात प्लस छह से A plus B A minus B सात माइनस छह से विभाजित होगा दोस्तों। तो यह जोड़ तेरह आएगा, अंतर एक आएगा, इसका मतलब तेरह से विभाजित होगा और यहाँ एक से विभाजित होगा। तो हमारा ऑप्शन क्या है दोस्तों, तेरह है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये छोटा सा वीडियो हमने आज कवर किया है। उम्मीद करता हूँ बातें समझ आई होंगी। अगले वीडियो में पुनः मिलते हैं। थैंक यू दोस्तों।